आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पर। आइए हम चलकर आज Ruchi Soya इंडस्ट्रीज लिमिटेड के बारे में कुछ बात करते हैं। आपको शायद पता ही होगा, Ruchi Soya की ब्रांड एम्बेसडर माधुरी दीक्षित नेने है और इनके महाकोश सोयाबीन ऑयल के डिफरेंट डिफरेंट साइजेस के ऑयल्स मार्केट में अवेलेबल हैं और जिसकी मार्केट में बहुत ज्यादा डिमांड भी है। हम यहाँ पे इनके प्रोडक्ट के बारे में नहीं बात करेंगे, हम बात करेंगे यहाँ पे Ruchi Soya इंडस्ट्रीज के करंट शेयर प्राइस की, फ्यूचर प्रोडिक्शन और इसकी फेयर वैल्यूएशन की। आपको शायद पता ही होगा, आज मॉर्निंग में हमने वीडियो डाला था जिसमें हमने बताया था कि शायद हो सकता है Lower Circuit फिर से लगे और nine five seven point nine zero पर स्टॉक जाके बंद हो। हम आज की भी प्रेडिक्शन करना चाहते हैं, पर हम आगे उसको बात बताएंगे। पर आप पहले समझिए कि जो लास्ट दो वीक की जो बार बनी है और अभी लास्ट ये करंट वीक में एक दिन और बाकी है, ये पिछली दो बार से बड़ी है। जब भी मार्केट अपर सर्किट से गिरता है तो उसकी फॉल एंड पेस बहुत ज्यादा होता है कंपेयर टू जब वो अपर सर्किट से ऊपर बढ़ता है, क्योंकि उसका बेस स्मॉल रहता है ऊपर बढ़ते हुए और जब वो नीचे गिरता है तो उसका बेस बड़ा होता है, तो वो कम दिनों में उतनी ही दूरी तय कर सकता है गिरते हुए जितनी उसने ज्यादा दिनों में ऊपर चढ़ते हुए की थी। अगर आपको समझ में आ गया है तो बहुत अच्छी बात है। मैं आपको जब से सलाह दे रहा हूँ, प्लीज आप Ruchi Soya से निकल जाइए, ये करंट वैल्यूएशन पे नहीं ठीक है अभी। Ruchi Soya India की largest one of the finest oil company है और इन्होंने बहुत बड़ा पाम प्लांटेशन अपना फ्यूचर ग्रोथ के लिए रखा है। आपको बता दिया जाए कि एक बार अगर आपने पाम ट्री लगा दिया तो उसमें पाम सीड्स करीब पैंतीस साल तक आते हैं, तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट एक बार का है और आपको अगले पैंतीस सालों तक कंटिन्यूस रिटर्न मिलेगा। तो प्रॉफिटेबिलिटी बहुत अच्छी रहेगी आगे चलकर। हम ये नहीं कह रहे कंपनी का आउटलुक खराब है, हम ये सिर्फ बोल रहे हैं कि उसकी वैल्यूएशन ठीक नहीं है। अब जरा आप इसको ऑपरेटर गेम को समझने की कोशिश कीजिए, कैसे ऑपरेटर आते हैं और कैसे वो नॉर्मल पब्लिक को बेवकूफ बनाते हैं। आप सबसे पहले इस पिंक सर्कल को देखिए जहां पे हमने किया हुआ है। अगर आप देखें तो वॉल्यूम बहुत ज्यादा है, एक लंबी विक्स बनी है और बॉडी बहुत छोटी है। ऑपरेटर आए, उन्होंने झांसा दिया लोगों को, नीचे से नहीं मिल पाया लोगों को, तो उन्होंने यहाँ पे आने के लोगों को फंसाना शुरू किया। तो मार्केट में क्या हुआ, करीब साढ़े पांच सौ से छह सौ रुपए पे लोगों को कुछ शेयर मिला और उन्होंने फिर से उसको आगे आगे सर्किट पे लेते चले गए। तो लोगों को बहुत अच्छा लगा कि ये तो ऊपर ही चलता चला जाएगा, ऊपर ही चलता जाएगा, कभी नीचे गिरेगा ही नहीं। इसके चलते हुए उन्होंने एक दूसरे के साथ न्यूज शेयर की और उन्होंने उसको फाइनली बहुत सारे लोग उसको डिमांड में आ गए। अब ऑपरेटर इसी का इंतजार करते हैं। हम आपसे आज क्वेश्चन पूछते हैं, क्या Ruchi Soya का फिर से Lower Circuit लगेगा, हाँ या नहीं? ये तो सिर्फ समय ही बताएगा। हमारे प्रेडिक्शन के हिसाब से जी हाँ, इसमें Lower Circuit लगेगा और ये नौ सौ दस रुपए और पांच पैसे पर शाम को बंद होगा।
अब देखिए फिर आगे उन्होंने फिर से क्या किया, उन्होंने जो लोग को शेयर नहीं मिल पाया था इस पांच स्टेप्स में, स्टेप वन पे एक ऑपरेटर ने दूसरे ऑपरेटर को शेयर दिए, फिर दूसरे ने तीसरे को दिए, तीसरे ने चौथे को दिए, लो क्वांटिटी बट आपस में एक्सचेंज करते रहे, फिर चौथे ने वापस उसको पहले को दे दिए। तो इस तरह से ऑपरेटर काम करते हैं। और यहाँ देखिए उन्होंने फिर और पब्लिक को एनेबल किया शेयर खरीदने के लिए। जो लोग साढ़े छह सौ पे नहीं, साढ़े पांच सौ पे नहीं खरीद पाए थे, उनको उन्होंने फोर्स किया कि वो करीब करीब नौ सौ तीस पे खरीद सकें, आठ सौ पचास से नौ सौ तीस के बीच में खरीद सके वो। उसके बाद से फिर उन्होंने सर्किट लगाया और यहाँ पे एक और आप देखेंगे अगेन अगेन सर्किट आता जा रहा है सेबी की नजर आने के बाद से। अगर आपको ये समझ में आ रहा है दोस्तों, प्लीज मेरी एक ही रिक्वेस्ट है आपसे, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्योंकि ट्रोलर्स का बहुत ज्यादा नेगेटिव कमेंट्स आ रहे हैं और उसको बहुत ज्यादा डिसलाइक कर रहे हैं। वीडियो बनाने में बहुत टाइम लगता है। अगर आप मेरे साथ हैं, आपको समझ में आ रही है चीजें, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें। अगर आप यहाँ पे देखें कि इन्होंने फिर से लोगों को अंदर फंसाने की कोशिश की और अभी यहाँ पे प्राइस हो गया है करीब करीब ग्यारह सौ रुपए का। तो ग्यारह सौ रुपए पे उन्होंने फिर से डिप दिया। जो लोग नहीं रैली में पार्टिसिपेट कर पाए थे इनिशियली और जिनकी डिजायर थी इसको स्टॉक को ओन करने की, उन लोगों को फंसा दिया गया यहाँ पे। और चलते चलते फिर उन्होंने फाइनली लास्ट लेग में टॉप से गिरना शुरू किया। ये टॉप जाते जाते पंद्रह सौ रुपए तक गया है, उससे ऊपर भी बिका है। पर उसके बाद में जो ये गिरना शुरू हुआ है, अभी मेरे पास कई कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हमारे हम फंस गए हैं हायर लेवल पे, हमने बारह सौ में भी लिया हुआ है, हमने तेरह सौ में भी लिया हुआ है, हमने चौदह सौ में भी लिया हुआ है, और हम अब क्या करें। मेरी सलाह सिर्फ यही है, प्लीज आप इससे एग्जिट कर जाइए। ये फेयर वैल्यू नहीं है, ये ऑपरेटर गेम है। इसमें निन्यानवे परसेंट स्टॉक्स प्रमोटर के पास हैं, सिर्फ एक परसेंट से पूरा स्टॉक मार्केट चल रहा है इस कंपनी का। तो आपको सावधान रहना है इन सब चीजों से। जी हाँ, हमारे चैनल पे आप आए, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया करता हूं। आप पहले चीजों को समझिए, उसके बाद हम पैसे कमाने की बात करेंगे। पहले आप सीखिए चीजों को, ये बहुत जरूरी है। RUCHI SOYA आपको पता ही है, इंडिया की नंबर वन ऑयल कंपनी है, बहुत अच्छा कंपनी का प्रोफाइल है, उसमें कोई शक की बात नहीं है। फिर देखिए अभी लास्ट में जो इन्होंने यहाँ पे जुलाई शुरू हो जून के एंड में उन्होंने जैसे ही Lower Circuit बनाना शुरू किया तो उसके बाद से कोई वॉल्यूम नहीं रह गया आखिर में, और जो लोग एग्जिट होना चाहते हैं उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है। कल ये नौ सौ सत्तावन पॉइंट नाइन ज़ीरो जैसे हमारी प्रेडिक्शन थी उसी पे जाके बंद हुआ है। इनको सोया प्लांटेशन के लिए सात राज्यों का अप्रूवल मिल गया है, आपको शायद पता ही होगा, गुजरात, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, कर्नाटका, मिजोरम और आंध्र प्रदेश। अगर हम इसकी वैल्यूएशन की बात करें, जब हमने वीडियो बनाना शुरू किया था तो इसकी वैल्यूएशन करीब पैंतीस हजार करोड़ थी। अभी आप देखिए सात दिनों के अंदर अंदर तो पैंतीस हजार करोड़ या चालीस हजार करोड़ थी इनिशियली जो थी, अब वो केवल अट्ठाईस हजार करोड़ रह गई है कल कल के मार्केट बंद होने के बाद।
Please consult your financial advisor before investing and trading. हमारी सलाह, आपको जैसे ही अपॉर्चुनिटी मिले आप इसको मार्केट पे सेल कर सकते हैं। जिस तरह से आप देख रहे हैं स्टेप बन रही है, कोई बॉडी में वेट नहीं है, कोई विक्स नहीं है, ये पूरा क्लियर ऑपरेटर गेम चल रहा है। यहाँ पे पब्लिक को फंसा दिया गया है। जो लोग बारह सौ चौदह सौ में खरीदे हैं अब वो निकल भी नहीं सकते हैं। वो सोच रहे हैं कि ये और जाएगा, ये ये दो हज़ार हो जाएगा, ये पंद्रह हज़ार हो जाएगा, ऐसा उनको अफवाह करके ये ये शेयर उनको चपेट दिया गया है और अब वो निकल भी नहीं पा रहे हैं। हमारी सलाह, आप सुबह मार्केट खुलते के साथ ही अपना ऑर्डर प्लेस कर दीजिए। आप ऑर्डर प्लेस करने में देर मत कीजिएगा। अगर आपका ऑर्डर प्लेस हो जाता है, हो सकता है जो छोटा बहुत वॉल्यूम आए और अगर आप सबसे पहले क्यू में है तो आपका ऑर्डर हो भी जाए, पर इसकी बहुत कम चांसेस है। अभी जब ये Lower Circuit में हाई वॉल्यूम पे लग रहा है तो दिक्कत है। इसका टारगेट हमारा अभी भी टारगेट हम तीन सौ पचास बोल रहे हैं। इसके बेसिक फंडामेंटल वैल्यूज के आधार पर उसके फ्यूचर ग्रोथ आउटलुक को मिला के इसकी डिटेल रिपोर्ट हमारे पास है। हमारे पास कुछ कमेंट भी आ रहे हैं कैसे तीन सौ पचास बनाया गया है, इसकी हमारे पास डिटेल रिपोर्ट है, हमारी रिसर्च टीम ने पूरा एनालिसिस किया हुआ है। अगर कोई इंटरेस्टेड है तो प्लीज कमेंट में अपना मेल डालिए, मेल आईडी डालिए, हम उसको रिपोर्ट भेज देंगे। चैनल को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा। बाय।